Hello Everyone, कैसे हैं आप सभी। तो आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। और आज बहुत ही खूबसूरत प्लांट के बारे में हम बात करने वाले हैं। यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं इस रंग बिरंगी पत्तियों को, और I think आप पहचान ही गए होंगे इसे। ये Croton plant है और काफ़ी कॉमन प्लांट, काफ़ी ज़्यादा जो प्लांट लवर्स हैं इसके तरफ अट्रैक्ट होते हैं क्योंकि इसकी जो लीव्स है इतनी ब्यूटीफुल और कलरफुल होती हैं जो कहीं ना कहीं हमारे जो है फ्लावर्स को रिप्लेस करती हैं। तो मोस्ट ऑफ द जो नए गार्डनर्स हैं वो इसे लाते हैं, बट मोस्टली क्या होता है कि क्रोटन जो है वो धीरे धीरे मरने लगते हैं कुछ रीजंस की वजह से। तो उन्हीं सब पे आज हम बात करेंगे, देखेंगे कि कैसे हम अपने प्लांट को जो है वो अच्छे से सेव कर सकते हैं ताकि जो प्लांट हमारा लंबे टाइम तक बढ़िया और हेल्दी चलता रहे। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं और आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें ताकि हमारी वीडियोस आपसे मिस ना हो, और वीडियो को अंत तक देखें, नहीं तो आधी जानकारी आपके प्लांट्स के लिए हानिकारक हो सकती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप मेरे पास दो वैरायटीज़ देख सकते हैं। एक ये जो सेम प्लांट की वैरायटी आप दोनों देख सकते होंगे, ये थोड़ा सा बड़ा प्लांट है, नॉर्मल छोटे साइज़ का प्लांट है। और ये एक दूसरी वैरायटी है, इसे गोल्ड डस्ट वैरायटी बोलते हैं। तो क्रोटन्स में आपको काफ़ी सारी वैरायटीज़ मिल जाएंगी, बट मोस्टली जो उनकी केयरिंग होती है वो ऑलमोस्ट सेम होती है। आ, कुछ जो होते हैं वो सनलाइट में ज़्यादा सर्वाइव करते हैं और कुछ जो है वो थोड़े से डेलिकेट होते हैं। तो इन दोनों वैरायटीज़ की मैं बात करूँ तो दोनों की केयरिंग ऑलमोस्ट सेम है। आ, ये दोनों जो है वो मोस्ट कॉमन क्रोटन जो अवेलेबल होते हैं नर्सरीज वगैरह में वही हैं। तो इन्हीं की हम बात करेंगे। सबसे पहले हम इनकी लाइटनिंग के लिए देखते हैं। तो लाइटनिंग क्रोटन्स को जो है काफ़ी ब्राइट, काफ़ी बढ़िया पसंद होती है। क्रोटन जो है वो फुल्ली इंडोर बिल्कुल भी नहीं होते, तो इस बात का आप अच्छे से ख्याल रखें। तो सबसे पहले हम क्रोटन की लाइटनिंग के बारे में बात करेंगे। क्रोटन जो एक्चुअली होते हैं फुल्ली indoor plants बिल्कुल भी नहीं होते हैं। आ, ये पार्शियल सन में जो है काफ़ी अच्छा सर्वाइव करते हैं। पार्शियल सन से मेरा मतलब है जैसे कि किसी बड़े ट्री के नीचे जैसे छन छन के धूप आती है तो उसके नीचे आप अगर इन्हें रखते हैं तो इनकी जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी होती है। और क्रोटन के मरने का जो मेन रीज़न होता है या फिर उनकी ग्रोथ ना होने का रीज़न वो उनकी लाइटनिंग होती है, क्योंकि मोस्टली हम सभी इसे indoor plants की तरह ट्रीट करते हैं और ये जो है आ, हम अपनी फुल्ली इंडोर लोकेशंस पर रख देते हैं। यहाँ पे नेचुरल लाइट बिल्कुल भी नहीं आती और ये धीरे धीरे जो है वो मरना स्टार्ट हो जाते हैं। तो लाइटनिंग सिंपली आप समझ लें कि इसे पार्शियल सन में रखना है या फिर खिड़कियों के पास अगर आपके ब्राइट सन आता है सुबह से या फिर शाम के टाइम तो इसे आप रख सकते हैं। फुल सन में बिल्कुल भी मत रखें, इसकी जो लीव्स हैं वो काफ़ी जल्दी ड्राई होने लगेंगी और ड्राई होकर जो है वो टूट के गिरने लगती हैं। तो इस बात का आप थोड़ा सा ख्याल रखें। आ, गर्मियों में दो से तीन घंटे की सनलाइट इनफ है इसके लिए, उससे ज़्यादा अगर आप देते हैं तो इसके लिए जो है वो ख़तरा हो सकता है। सो लाइटनिंग से रिलेटेड इसके लिए पानी भी है, जितनी ज़्यादा अगर लाइट होगी तो पानी की रिक्वायरमेंट भी उसी हिसाब से ज़्यादा होगी। तो पानी का सिंपल रूल मैं हर वीडियो में आपको बताया कि सॉइल आप चेक करें, अगर वो अच्छे से ड्राई है तो सिंपली आप उसे पानी दे दें। और अगर आपके दूसरे प्लांट जो है कोकोपिट वगैरह में लगे हैं तो उन्हें अच्छे से अंदर तक चेक करें, क्योंकि कोकोपिट जो है वो अंदर तक ड्राई नहीं होती। तो दोनों के केस में आपको थोड़ा सा जो है वो देख के पानी देना देना है। अगर नॉर्मल सॉइल है तो सिंपली आप ऊपर से टच करें, ड्राई हो तो आप पानी दे सकते हैं। कोकोपिट में थोड़ा सा आप अंदर तक चेक कर लें, फिर आप उसे पानी दे सकते हैं। क्रोटन्स के केस में अगर मोस्टली आपने अच्छी लाइट में रखा है इसे तो गर्मियों में ईजिली इसे आपको दो से तीन दिन में पानी देना ही पड़ता है। और अगर सर्दियों का मौसम है तो ये पाँच से सात दिन आराम से बिना पानी के भी चल जाते हैं। तो उस केस में ज़्यादा ईजी होगा आपको, क्योंकि सर्दियों में इन्हें पानी की रिक्वायरमेंट कम होती है और सर्दियों में इन्हें लाइट ज़्यादा चाहिए होती है। तो लाइट का आप अच्छे से ख्याल रखें। फुल सन में भी अगर आप रखते हैं छः से सात घंटे तो जो क्रोटन्स है वो काफ़ी अच्छे सर्दियों में चलते रहते हैं। सो पानी भी काफ़ी ईजी था, आप सिंपली समझ गए होंगे। पानी के बाद हमारा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है सॉइल का। सॉइल मोस्टली जब हम nursery से कोई भी प्लांट्स लाते हैं, मोस्टली अगर क्रोटन्स वगैरह हैं तो वो सभी जो है वो क्ले सॉइल में लगे होते हैं या फिर चिकनी मिट्टी जिसे बोलते हैं उसमें लगे होते हैं। आ, इसका रीज़न ये है कि नर्सरीज़ में जो प्लांट्स होते हैं वो चिकनी मिट्टी में इसलिए लगे होते हैं ताकि जो मिट्टी है वो ट्रैवलिंग के दौरान बिखरे नहीं और जो प्लांट है वो उसमें धीरे धीरे ग्रो हों। बट जो प्लांट की ग्रोथ है अगर आप उसे घर में लगा रहे हैं तो आपको एक बढ़िया वेल ड्रेन सॉइल यूज़ करनी चाहिए या फिर आप कोकोपीट वगैरह यूज़ कर सकते हैं अपने Indoor plants के लिए। क्रोटन्स के केस में अगर हम बात करें तो एक वेल ड्रेन सॉइल बेस्ट होती है। आपको एक हिस्सा मिट्टी लेनी है, एक हिस्सा खाद, एक हिस्सा आप परलाइट वगैरह यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो क्रोटन्स में उतना कोई इशू नहीं है, आप सिंपली अपनी जो सॉइल और अपना जो वर्मी कंपोस्ट या फिर कोई भी नेचुरल कंपोस्ट का मिक्स है वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो जो सॉइल है वो हल्की सी फ्लफ़ी हो जाती है और इसके लिए काफ़ी अच्छी होती है। तो काफ़ी ईजी और सिंपल सॉइल मैंने आपको बताई है। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा कोकोपीट ऐड कर सकते हैं, बट तो मेरे क्रोटन्स आप देख सकते हैं मैंने इसमें सिंपल और सॉइल और जो वो कंपोस्ट यूज़ की है। तो मेरे क्रोटन्स की हेल्थ का मेन राज जो है वो उनकी लाइटनिंग पे है। लाइटनिंग ने काफ़ी अच्छी मिलती है। ये पेड़ के नीचे रखे हैं जहाँ पे सुबह नौ से दस जो है वो लाइट आती है और काफ़ी अच्छे से आप देख सकते हैं मस्त इनकी जो पत्तियाँ हैं वो ग्रो हो रही हैं। और ये वाला क्रोटन्स भी आप देख सकते हैं, ये थोड़ा सा धूप में था तो इसकी यहाँ पे आप लीफ देख सकते हैं, एक दो जो है वो जल गई हैं। तो तीनों चीज़ों की मेन हमने बात कर ली है, सॉइल, पानी और हमारा जो लाइट है। तो नेक्स्ट चलते हैं इनकी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे, जैसे कि आपको पॉट कैसा यूज़ करना चाहिए। तो पॉट की अगर हम बात करें तो ये जो प्लांट है ये मिट्टी के पॉट में लगा, ये जो प्लांट है प्लास्टिक के पॉट में लगा। दोनों की ग्रोथ में कोई भी इशू नहीं है, आपके पास जो अवेलेबल पॉट है वो आप यूज़ कर सकते हैं। मोस्टली जो हमारा वीडियो देख रहे हैं वो अर्बन गार्डनर्स होंगे, तो उनके लिए जो मिट्टी के पॉट होते हैं यूज़ थोड़ा मुश्किल होता है अपार्टमेंट्स वगैरह में, तो इसीलिए आप प्लास्टिक का पॉट भी यूज़ कर सकते हैं। ईजिली ये तीन से चार साल चल जाते हैं अगर आप इन्हें अच्छे से यूज़ करते हैं तो इन्वायरमेंट को कोई इतना इशू नहीं होता। और आप recyclable pots लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वो पॉट्स भी काफ़ी अच्छे इनके लिए रहते हैं। तो दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो कभी-कभी आपने देखा होगा कि क्रोटन्स की जो लीव्स हैं बिल्कुल लटक जाती हैं। इसके मेनली दो रीज़न होते हैं, या तो आपके क्रोटन्स में मिली बग्स बहुत सारे लग गए हैं या फिर उसे पानी की रिक्वायरमेंट है, पानी काफ़ी कम हो गया। तो सिंपली आप सॉइल चेक कर लें, देखिए अगर उसे पानी की रिक्वायरमेंट हो तो आप उसे पानी दें। मेन रीज़न जैसे मैंने बताया इसमें मिली बग्स लग जाते हैं, ये सबसे जो होता है मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है इनके मरने का। आ, कई क्रोटन्स जो हैं मैंने देखे हैं इस तरह से मरते हुए। आ, एक हमारा भी क्रोटन था जो इसी तरह जिसकी काफ़ी सारे मिली बग्स लग गए थे। तो मिली बग्स से बचाना काफ़ी जो है वो मुश्किल होता है। तो आप नीम ऑयल वगैरह स्प्रे करके आप दे सकते हैं तीन से चार दिनों में एक बार। तो अगर काफ़ी ज़्यादा मिली बग्स लगे हैं, नीम ऑयल से भी अगर आपको कोई जो है वो बेनिफिट नहीं मिल रहा है, तो जिन जिन ब्रांचेस पे बहुत ज़्यादा मिली बग्स हैं उन सभी ब्रांचेस को आप काट दें। ये काफ़ी मुश्किल पॉइंट है, आपको अपना प्लांट जो कट करना पड़ेगा, उसकी जो खूबसूरती है चली जाएगी। बट अगर आपको प्लांट्स को बचाना है तो ये थोड़ा सा आपको स्टेप लेना पड़ेगा। मेन मेन ब्रांचेस आप काट, रेगुलर आप नीम ऑयल का स्प्रे करें तीन से चार दिन में, तो मिली बग्स जो है वो धीरे धीरे चले जाएंगे। और ये जो प्रॉब्लम मोस्टली सर्दियों में होती है, क्योंकि सर्दियों में जो है वो प्लांट बिल्कुल भी ग्रो नहीं हो रहे होते हैं और अगर उन पर एक्सटर्नल कोई इशू होता है तो उनका सर्वाइव करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इन सब चीज़ों का आप ख्याल रखें, उसे अच्छी सनलाइट दें और अच्छे जो वाटरिंग है उसका थोड़ा ख्याल रखें, ओवर वाटर ना हो पाए प्लांट, तो जो प्लांट है वो थोड़ा सा बचा रहेगा और मिलीबग्स का जो खतरा है वो कम हो जाएगा।
तो सिंपल ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट थे हमारे। हमने पॉट की बात की, मिलीबग्स की बात की और जो वाटरिंग की बात की। तो इन तीन चीज़ों का भी आप अच्छे से ख्याल रखें और आपके जो प्लांट हैं वो बहुत ही अच्छे से ग्रो होते रहेंगे, कोई भी इशू नहीं होगा। तो I wish आपको सभी चीज़ें काफ़ी सिंपली समझ में आ गई होंगी। तो फिर भी अगर आपकी कोई queries हैं तो आप हमें हमारे Instagram पे या फिर हम कमेंट्स में पूछ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ऐसा ही इंपॉर्टेंट वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और बेल आइकन दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज की वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं फिर, तब तक के लिए धन्यवाद।